तो बहुत दाने जरूर तेंचे सोबत जावा करने शुटी ते सगे एकशाय आएथ फाइनली भारतीय जनता पक्षाला हरुणया करता पराजित करना करता सगे एकत्री तीनाचा प्रहत्न करता है पर कोड़ी एकत्री तालो तरी ही भारत आतली जनता महाराष्ट आतली जनता की मोधी जिन चा मागया है अने ती भारतीय जनता पक्षालाच निवडून देल फक्ता आता या सगे आलायांस मेरे शिवसे ना काय करनार ये चकड़े आमचो लक्षा से सब्सक्राइब करता आता नेमका सत्ते करता ते काय करता तो सई तैननी शिवसेने ने आता हिंदूरुदे समराट बाद से फ्याकरें चाहे वोजी जनाब बाद से फ्याकरे स्विकार लेला है आणी आजान चीस परदा वगरे साली है तैसा परिणाम आए का भागू तैसा फाइदा नहीं है शोटी सव्वेधानिक पदावर असले सव्वेधानिक पदावर है सव्वेधानिक पदावर असलेला व्यक्ति हाँ जेल मदे अस्तान ना तैनी पदावर राणाय योग्य नहीं है वैसे भी यह सारे लोग एक ही है और अगर इनके साथ जूड़ता है तो कोई हमको फरक नहीं पड़ता इसका कारण लोगों का विश्वास मोदी जी पर है लोग मोदी जी को देखकर हमको वोट करते हैं हमारे काम को देखकर वोट करते हैं यह सारे साथ में आ जाए तो फरक नहीं पड़ता अब इतना ही देखना है कि कि शिवसेना और एमायम किस प्रकार से साथ में आते हैं मुझे लगता है वैसे भी शिवसेना ने अजान्स परदा शुरू कर दिया है जनाब भास ठाक्रे कहना शुरू कर दिया है तो शाद आ भी सकते अजुना माजी आ संदरबाद काई चर्चा जाली नाए बुलाताच राजू शेट्टी है आमचा सोबत होते काई करणा ने ते पलीकड़े गेले आमचा एकस खरमाजे अचेत आपेक्षा योडिसा है सोबत कोण इनार है नाई है रत्यक्षा काईला शिवाया तेच्या जो कोणी शेतकरी नेता आसेल तेनी जर माच्चा कालात वोण भगितला तर जेवडे निरने शेतकराण चेह हिताचे मानानीया मोदी जिन नी गेतले तो उडे कोणी जेतले नाई आणि त्या सोबत विशेषता साखर कारखांदारी करता आणि उस उत्पड़क शेतकराण क करता जे मोदी जिन चा सरकार ना केला ते कोणी शेला नाई ते माला असा वटता कि याचा विचार प्रत्यकानी शेला पाई जे मात्र अध्याप माजी तेन्ची कुठली चर्चा जाली ली नाई